हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग। आज हमारी नई एक्सरसाइज है पैटर्न्स, ठीक है, एक्सरसाइज नंबर एट। इसमें आपको पैटर्न यानी कि एक जैसा जो भी आपको उसमें सेम लग रहा है उस अकॉर्डिंगली आपको आंसर करना है। पैटर्न उसमें यानी कि उनमें आपस में क्या रिलेशन है डिजिट्स में वो आपको देखना है। देखो, study the pattern in each and fill in. अब देखो आप है ना, एक ये एरो बने हुए हैं, यहाँ पे एक डिजिट दी हुई है, उसके सामने एक डिजिट दी हुई है। अब इनमें आपको देखना है कि क्या रिलेशन है आपस में। जैसे फोर, फोर को जब फोर से ही मल्टीप्लाई करा तो आ गया आपका सिक्सटीन, फाइव को फाइव से मल्टीप्लाई करा तो ट्वेंटी फाइव, इलेवन को इलेवन से मल्टीप्लाई करा तो वन ट्वेंटी वन। अब यहाँ पे हमारे क्या आ रहा है एटी वन। एटी वन को हम एटी वन कैसे आया, एटी वन आया नाइन से, नाइन को नाइन से मल्टीप्लाई करा तो एटी वन, वो तो हमारा यहाँ पे आ जाएगा नाइन, ठीक है। नेक्स्ट देखो यहाँ पे आपके देखो फोर फोर ज़ा सिक्सटीन, सिक्सटीन सिक्स ज़ा नाइन्टी सिक्स, ठीक है। तो अब यहाँ पे देखो आप यहाँ पे टू लिखा हुआ है और यहाँ पे फोर, टू को किससे मल्टीप्लाई करा कि फोर आया, टू को टू से मल्टीप्लाई करा, टू टेन ज़ा ट्वेंटी। अब देखो ट्वेंटी को किससे मल्टीप्लाई करा कि हंड्रेड आया, फाइव से मल्टीप्लाई करा, ठीक है। टेन यहाँ पर है, टेन को किससे मल्टीप्लाई करा कि हंड्रेड आया, टेन से मल्टीप्लाई करा तो हंड्रेड आया, ठीक है। Next pattern is two three five seven. आप देख रहे हो टू के बाद में वन जोड़ा तो थ्री, थ्री के बाद में टू जोड़ा तो फाइव, फाइव के बाद में टू जोड़ा तो सेवन, सेवन के बाद में फोर जोड़ा तो इलेवन। अब इलेवन के बाद में अच्छा सेवन और इलेवन के बीच में एक डिजिट मिसिंग है, ठीक है। तो सेवन में वापस हम यहाँ पे कितना जोड़ देंगे टू, तो ये आ जाएगा नाइन। नाइन में टू जोड़ा तो इलेवन, इलेवन में थ्री टू जोड़ा तो थर्टीन, थर्टीन में टू जोड़ा तो यहाँ पे आएगा हमारा फिफ्टीन, ठीक है। फिफ्टीन में टू जोड़ा तो सेवनटीन, सेवनटीन में टू जोड़ा तो हमारा आ गया नाइनटीन, ठीक है। इस तरीके से ये सर्कल पूरा बनेगा। नेक्स्ट है write the rule and filling the missing number in each. ये जो भी पैटर्न्स होते हैं उनमें कोई भी एक फॉर्मूला चलता है जो सेम रहता है, ठीक है। देखो one fourth, one and half, three fourth, half, one. इसमें आप देखो एक फॉर्मूला है कि जो भी पिछला नंबर है उसमें वन फोर्थ को वापस ऐड किया है, तो सेम हम यहाँ पे भी यही करेंगे। वन फोर्थ में वन में वन फोर्थ जोड़ा तो one one fourth, one one fourth में वन फोर्थ जोड़ा तो वन एंड हाफ। इसमें आपने ये सेम फॉर्मूले में हमने माइनस करा है, टू एंड हाफ में से माइनस वन एंड हाफ करा तो टू, टू में से वन एंड हाफ माइनस करा one and half, one and half में से वन एंड हाफ माइनस करा वन, वन में से वन एंड हाफ माइनस करा वन एंड हाफ, और वन एंड हाफ में से वन एंड हाफ माइनस करा तो आ गया हमारा ज़ीरो, ठीक है। ये आपको बुक में ही फिल करने हैं। नेक्स्ट है understand the following patterns and complete terms. ये जो है हमारे ये पिक्चर वाले पैटर्न है, इसमें आपको ये देखना है कि ये पिक्चर्स कैसे दिए हुए हैं। एक बार अपवर्ड्स है, फिर ये हॉरिजॉन्टल है, फिर अपवर्ड्स है, फिर हॉरिजॉन्टल, फिर अपवर्ड्स, इस तरीके से ये होगा।
नेक्स्ट है कंप्लीट द सीरीज. इसमें आपको ये देखना है कि इन डिजिट्स में कितना डिफरेंस है। देखो डिजिट्स में डिफरेंस है सेवन और ट्वेल्व, इन दोनों में डिफरेंस है फाइव का। ट्वेल्व में सेवन फाइव और जोड़ा तो सेवनटीन, सेवनटीन में फाइव और जोड़ा तो ट्वेंटी टू। उसी तरीके से आगे ये कराए, ये आगे वाले भी आपको अपने आप इसमें करने हैं, ठीक है। नेक्स्ट है identify the pattern and fill in the brackets, ये बॉक्सेस। ये आपके पिरामिड वाले जो पैटर्न्स है ये कैसे होते हैं आपको इसमें देखना होता है, या तो ये आपस में मल्टीप्लाई होते हैं या ये आपस में प्लस होते हैं। वो कैसे होते हैं देखो आप, वन टू थ्री फोर आपको दिया हुआ है, यहाँ ट्वेल्व दिया है, यहाँ ट्वेल्व दिया है। अब देखो वन और टू का इसने ऐसा क्या करा कि टू आया, इन दोनों को मल्टीप्लाई करा तो वन टू ज़ा टू और थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व। अब इसमें हर बार हर स्टेप पे डिजिट मल्टीप्लाई ही होगी, टू थ्री ज़ा सिक्स, ठीक है, टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व, सिक्स ट्वेल्व ज़ा सेवेंटी टू, और ट्वेल्व और सेवेंटी टू को मल्टीप्लाई करा तो eight sixty four. Next pyramid में देखो सेवन और एट का क्या करा कि फिफ्टीन आया है, प्लस करा है तो सेवन और एट फिफ्टीन, नाइन और टेन नाइनटीन, तो एट और नाइन सेवनटीन, फिफ्टीन और सेवनटीन थर्टी टू, सेवनटीन और थर्टी नाइन थर्टी सिक्स, इन दोनों को प्लस करा तो ये आ गया आपका, ठीक है। Observe the and generalize the following number pattern up to two terms. ये सेम आपने अभी जो पहले था कि आप देखोगे इनमें क्या रिलेशन है, सिक्स और टेन में कितना डिफरेंस है, फोर का, टेन और फोर्टीन में फोर का, यानी कि एटीन में फोर प्लस करेंगे ट्वेंटी टू, ट्वेंटी टू में फोर प्लस करेंगे twenty six. Next is thirty seven और ट्वेंटी नाइन में क्या डिफरेंस है, फाइव का डिफरेंस है, ठीक है, फाइव को माइनस करा है, सॉरी सिक्स को माइनस करा है तो थर्टी फाइव में से सिक्स किया तो ट्वेंटी नाइन, ट्वेंटी नाइन में से सिक्स किया ट्वेंटी थ्री, ट्वेंटी थ्री में से सिक्स किया सेवनटीन और एज ऑन आगे होगा। नेक्स्ट है पिक्चर पैटर्न, आपको पिक्चर के अकॉर्डिंग देखना है कि अगले स्टेप पे क्या आएगा, वो आपको फिल करना है। नेक्स्ट है आपका वापस next three terms in each pattern, ये पैटर्न आपको देखना है, ए के साथ में वन दिया हुआ है, B C D, A B C D दी हुई है और काउंटिंग दी हुई है, उसी तरीके से इस पैटर्न को आगे कंप्लीट करना है। ये वाला भी आप अपने आप करोगे, ठीक है। नेक्स्ट है आपका observe the pattern and fill in the blanks. यहाँ पे देखिए two multiplied by two minus one multiplied by one, ठीक है, और is equals to आपको दे रखा है, एक चीज़ इसमें से ले रखी है, एक चीज़ इसमें से ले रखी है और इन दोनों को प्लस कर रखा है। नेक्स्ट स्टेप में भी देखो आप इसमें से एक चीज़, इसमें से एक चीज़ और इनको प्लस कर रखा है। नेक्स्ट स्टेप में भी सेम फॉलो किया है तो यहाँ पे भी आप वही फॉलो करेंगे, इधर भी आप यही फॉलो करेंगे और इधर भी यही फॉलो होगा, ठीक है। नेक्स्ट पैटर्न में देखिए आप one five eight seven three multiplied by seven multiplied by one, इससे आपका जो डिजिट आया वो आया है one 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 one, ठीक है, यानी कि सेवन टाइम्स आपका ये, सॉरी सिक्स टाइम्स आपका ये वन आया है, ठीक है। अब जब आप इसी सेम स्टेप को जब टू से मल्टीप्लाई करोगे तो आपका ये सिक्स टाइम्स टू आ जाएगा। जब थ्री से मल्टीप्लाई करा तो three time six times three, four से मल्टीप्लाई करा तो four times six, four time six times four, five से मल्टीप्लाई करा तो सिक्स टाइम्स फाइव, और उसके बाद जब यहाँ पे आपको दे रखा है कि सिक्स टाइम्स सिक्स है और यहाँ पे सेम यही पैटर्न फॉलो हो रहा है, यानी कि यहाँ पर भी यही फिल होगा, ठीक है। ये वाली पूरी एक्सरसाइज आपको अपनी नोटबुक में करनी है।